प्रकृति की शुष्मा, बच्चों, मैं मिस्कनकलता चा, इससे पहले हमने प्रकृति शुष्मा का एक भाग पढ़ा है, आगे हम प्रकृति शुष्मा के आगे भागों को हम पढ़ेंगे और जानेंगे, इश्मा ने सुरिया चंद्रमा, तारे, नदिया, जर्ने, परवत, आधि से प्रकृति को सजाया है, ये प्रकृति में तरह तरह की रंग भड़ते हैं, पक्षियो का कल्रम मधुर लगता है, ये प्रकृति तत्व संसार को सुन्दर रूप देते हैं, इस कविता में प्रकृत के इन तत्वों की चर्चा की गई है। अगे प्रकृति के कुछ और रूपों से अवकत होते हैं। की जो पानी के गिरने की जो आवाज होती है वो इतनी अच्छी लगती है, इतनी सुकून दायक होती है, इतनी शीतल होती है कि आपके मन को ऐसे ही मंत्र मुग्द कर देती है। वो ऐसे ही लोगों को मुँ लेती है। तभी तो बच्चो हम इस शहरी करन की दुनिया से बाहर निकलते हैं और पहारों पर घूमने जाते हैं। तो हम क्या पानी जाते हैं? यहां सब कुछ है, हमारे एशो आराम का सब कुछ हमारे पास उपलब्ध है, तो भी हम इन जगहों पर जाते हैं घूमने के लिए, इन्हें देखने के लिए जाते हैं, तो हम किस लिए जाते हैं? उसी सुकून की तलाश में जाते हैं हम, उसी श सुन्दर सुन्दर पुष्प हम देखते हैं जिल्मिल जिल्मिल बहुत सारी जिल्मिलाहट देखने को हमें मिलती है सब प्रकृति में चारो तरफ फैला हुआ है विवित तरह के फल फूलों से प्रकृति के सुन्दर रूप छलगते और चारो तरफ सुन्दर सुन्दर फल फ चारो तरफ जो है व्रिक्ष होते हैं, लताई होती है, हवाओं के आने से वो इधर इधर जूमते हैं, बिखरते हैं, सुन्दर हवा बहती है, उचे उचे परवत है हमारी प्रकृती में, जो आसमान को चूमते वे नजर आते हैं, ऐसा लगता है कि चारो तरफ आसमान में बुँझ उठी है धर्ती, चाही रहती ऐसी शुष्मा, प्रकृती सदा ही हसती। और ऐसा लगता है चारो तरफ चिर्याज की चहाहट होती है चारो तरफ ये प्रकृती की शुष्मा जो नजर आती है ऐसा लगता है प्रकृती बहुत ही खुबसूरत बहुत ही सुन्दर और सदा मुस्कुराने वाली होती है वो कभी उदास नहीं होती हमेशा मुस्कुराने बच्चो ये अलग बात है कि हम लोग जो है वो प्रकृती को कही ना कही उसके साथ खिलवार करते हैं तब जाकर प्रकृती अपना रोधर रूप दिखाती है वरना प्रकृती हमेशा हस्ती रहती है बहुत खुबसूरत होती है और बहुत ही सुन्दर होती है इन सबसे ही इंद्रधनुष कई रंग बिखराते हैं, वैसा लगता है कि प्रकृति ने तो धर्ती पर ही ना जाने कितने इंद्रधनुष बिखरा कर रखे हैं, कितनी रंग बिरंगी ये दुनिया है, कितनी खुबसूरत ये दुनिया है, कितनी सुन्दर ये दुनिया है। करते हैं और रंग विरंगे होते हैं और इस तरह से वह धरती को सजाते हैं प्रकृति सदा हस्ती है ऐसा कियों कहा गया है प्रकृति का यह मनुरंग रूप देख कर ऐसा कहा गया कि प्रकृति सदा जो है वो हस्ती रहती है धन्यवाद